बीते 9 फरवरी को Kasganj में पुलिस के साथ जो कुछ हुआ था उसने एक बार फिर से कानपुर के बिकरू कांड की यादों को ताजा कर दिया था। अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई करने पहुंची पुलिस टीम पर शराब माफिया ने हमला किया और एक सिपाही को पीट पीट कर मार डाला था। साथ ही एक सब इंस्पेक्टर को मौत की दहलीज तक पहुंचा दिया था।
9 फरवरी को पुलिस टीम पर बरपा था कहर।
कौन था नगला धीमर का? मोती नगला धीमर। क्या वारंट था सर?
शराब माफिया मोती ने पुलिस पर किया था हमला। Kasganj में कच्ची शराब का कारोबार करने वाले शराब माफिया Moti Singh अचानक उस वक्त सुर्खियों में आ गया था जब उसने अवैध शराब की भट्टियों की तलाश में पहुंची पुलिस टीम पर हमला कर दिया था। खूंखार अपराधी Moti Singh दबिश देने पहुंचे एक दारोगा और उसके साथी सिपाही पर कहर बनकर टूटा था। पुलिस के लिए मोती इतना खूंखार अपराधी साबित हुआ था कि उसने सिपाही देवेंद्र की पीट पीट कर हत्या कर दी थी, जबकि साथी दारोगा अशोक पाल गंभीर हालत में पुलिस फोर्स को बरामद हुए थे। नगला धीमर में अवैध शराब भट्टियों की पुलिस को जानकारी मिली थी। 9 फरवरी को सिढ़पुरा पुलिस दबिश देने पहुंची थी। दारोगा अशोक टीम के साथ पहुंचे थे नदी किनारे। शराब की भट्टियों को खत्म करना चाहती थी पुलिस। पुलिस ने शराब माफिया मोती शाक्य को घेर लिया था, लेकिन मोती ने सिपाही देवेंद्र की पीट पीट कर हत्या कर दी थी। दारोगा अशोक को गंभीर रूप से घायल किया था। पुलिस पर लाठी डंडे और नुकीले हथियारों से हमला हुआ था। मोती ने पिटाई से पहले दोनों की वर्दी उतरवाई थी। दरअसल सिढ़पुरा थाने की पुलिस को जानकारी मिली थी कि काली नदी के किनारे नगला धीमर में अवैध शराब की भट्टियां धधक रही हैं।
की यादें ताजा कर दी थी, जिसमें हिस्ट्री शीटर विकास दुबे को पकड़ने पहुंची 3 थानों की फोर्स पर आधी रात को हमला किया गया था और 8 पुलिसकर्मियों को मौत की नींद सुला दिया गया था। Kasganj में दोहराई गई इसी तरह की वारदात के बाद पुलिस महकमे पर सवाल खड़े होने लगे थे, जिसके बाद आनन फानन में पुलिस अधिकारियों ने मोती के खिलाफ एनएसए की कार्रवाई के साथ ही उसके सिर पर 1 लाख रुपए का इनाम घोषित कर दिया था।